Hello and welcome back to our channel healthcare tutorials. आज हम बात कर रहे हैं सब्जेक्ट psychology के बारे में और जो हमारा टॉपिक है वो थिंकिंग का है। आज हम बात करेंगे कि थिंकिंग क्या होता है, उसके टाइप्स क्या होते हैं और उनमें क्या-क्या एरर्स आपको देखने को मिल सकते हैं। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें चैनल को। और आज अब हम बात कर लेते हैं थिंकिंग क्या होता है। तो थिंकिंग एक तरीके से आप देखते हैं कॉम्प्लेक्स मेंटल एक्टिविटी है, मतलब कि आप देखेंगे कि इसमें कॉम्प्लेक्सिटी होती है, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों के बारे में आपको सोचना पड़ता है, डिफरेंट डिफरेंट इमेजेस के थ्रू, डिफरेंट डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स के थ्रू आपको यहाँ पर चीज़ों को सोचना पड़ता है, तो उसको थिंकिंग बोलते हैं। थिंकिंग ज़्यादातर कब होती है? जब हम किसी प्रॉब्लम में होते हैं। जब हम कोई प्रॉब्लम को फेस कर रहे होते हैं तो हमको देखने को मिलती है कि हमारे माइंड में कुछ रिस्पॉन्सेज जो हैं वो जनरेट होते हैं उस प्रॉब्लम्स के रिगार्डिंग। तो जो रिस्पॉन्सेज होते हैं उन्हीं में आपको जो है देखने को मिलता है कि आप जो है थिंकिंग कर रहे हैं, वही रिस्पॉन्सेज जो हैं वो जनरेट होते जाते हैं, तो वही थिंकिंग आपकी कहलाती है। अगर आप डेफिनेशन की यहाँ पर बात करते हैं तो डेफिनेशन में भी आपको बताया गया कि जो थिंकिंग है वो एक प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल है। ये प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल क्यों होती है? क्योंकि जब हम प्रॉब्लम में होते हैं तभी ज़्यादातर हम इसको आ, देखने को मिल आ, हमारे अंदर ये देखने को मिलती है। ज़्यादातर जो इमेजेस होते हैं, जो कंसेप्ट्स होते हैं, उनका यूज़ करके हम प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं और ओवर एक्टिविटी को रिप्लेस करते हैं या ओवर एक्टिंग को रिप्लेस करते हैं। तो यही चीज़ जो है वो थिंकिंग कहलाती है। अब थिंकिंग के बारे में बताने के बाद मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ थिंकिंग के क्या-क्या टाइप्स होते हैं। तो types of thinking के बारे में अगर बात कर लेते हैं तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स होते हैं थिंकिंग के, जिसमें जो फर्स्ट टाइप आ जाता है वो आ जाता है perceptual thinking, या फिर कह लीजिए कि उसको बोला जाता है कंक्रीट थिंकिंग। इसको परसेप्चुअल या कंक्रीट क्यों बोला जाता है? क्योंकि इसमें जो चीज़ें आप परसीव करते हैं, जो आपके सामने प्रेजेंट हैं, कंक्रीट ऑब्जेक्ट्स हैं, उनके बारे में आप यहाँ पर थिंकिंग करना शुरू करते हैं, तो इसलिए इसको कंसेप्चुअल, perceptual thinking या फिर आप देखेंगे कि इसको जो है कंक्रीट थिंकिंग यहाँ पर बोला जाता है। दूसरी चीज़, ये जो थिंकिंग होती है इसको ज़्यादातर बच्चे यूज़ करते हैं या फिर एनिमल्स यूज़ करते हैं। आ, इसका अगर एग्जांपल देता हूँ, जैसे फॉर एग्जांपल मेरे सामने अगर टेलीविज़न है तो मैं टेलीविज़न के बारे में सोचने लग जाऊंगा कि इसके फंक्शंस क्या हैं, इसके मेरिट्स क्या हैं, इसके डीमेरिट्स क्या हैं, तो वो हो जाता है यहाँ पर perceptual thinking. अब दूसरे टाइप ऑफ थिंकिंग के बारे में अगर यहाँ पर हम बात करते हैं तो दूसरा टाइप जो है वो आ जाता है आपका abstract thinking. Abstract thinking या फिर कंसेप्चुअलाइज थिंकिंग। इसमें क्या होता है कि ये जस्ट ऑपोजिट है perceptual thinking के, क्योंकि इसमें जो चीज़ें हमारे सामने प्रेजेंट हैं ही नहीं पर्टिकुलर टाइम में, हम उसके बारे में सोचना शुरू करते हैं, उसके बारे में सोचते हैं आइडियाज़ के थ्रू, कंसेप्ट के थ्रू, इमेजेस के थ्रू, माइंड में ही हम इमेजेस को क्रिएट करते हैं और उसके बारे में सोचना शुरू कर देते हैं, तो इसको बोला जाता है यहाँ पर abstract thinking. इसका एक एग्जांपल देता हूं आपको, जैसे पोइट होते हैं, कॉमेडियंस होते हैं, इनके सामने कुछ भी नहीं है लेकिन ये पूरे वर्ल्ड के बारे में अपने माइंड में ही सोच लेते हैं और पूरा जो है एक स्टोरी के तरीके से आपको बताते हैं। स्टोरी टेलर भी इसके एग्जाम्पल होते हैं, तो ये इसका एग्जाम्पल हो जाता है। उसके बाद अगर नेक्स्ट बात कर लेते हैं यहाँ पर तो logical thinking आ जाता है। logical thinking जो होती है वो एक ऐसी टाइप ऑफ थिंकिंग होती है जो कि सिंपल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के बजाय कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में हमको हेल्प आउट करती है। इसमें क्या करते हैं, जितने भी आपके पास फाइंडिंग्स हैं जो कि आपको प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपने इकट्ठा की थी, उनको रिकंस्ट्रक्ट करते हैं, रीऑर्गेनाइज करते हैं और उसके बाद नए तरीके से आप प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं ताकि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होते चले। इसका एक एग्जाम्पल देता हूँ, जैसे कि हम चेस खेलते हैं या कोई गेम खेलते हैं तो हर बार हम एक नई ट्रिक यूज़ करते हैं, नया एक तरीका यूज़ करते हैं अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व करने का, ताकि जो है हर चाल पर हम जो है वो विन कर सकें। तो ये जो है आपका logical thinking का एग्जाम्पल हो जाता है। नेक्स्ट अगर बात कर लेते हैं तो नेक्स्ट आ जाता है यहाँ पर creative thinking. Creative thinking क्या होता है, ये एक ऐसी टाइप होती है थिंकिंग की जिसमें कि हम कुछ नया क्रिएट करने के लिए सोचते हैं, क्योंकि नाम से ही पता चल रहा है creative thinking, आप कुछ नया क्रिएट करना चाहते हैं, तो ऐसी थिंकिंग जो है वो creative thinking कहलाती है। creative thinking में क्या होता है, एक जो पर्सन है वो खुद ही प्रॉब्लम्स को सोचता है, खुद ही प्रॉब्लम को फाइंड आउट करता है, खुद ही उसके रिगार्डिंग टूल्स फाइंड आउट करता है और खुद ही उसको सॉल्व करने की कोशिश करता है। ऐसी जो थिंकिंग होती है उसको creative thinking यहाँ पर बोला जाता है। ज़्यादातर आप देखेंगे जो साइंटिस्ट होते हैं वो इसका इस्तेमाल करते हैं, वो खुद ही प्रॉब्लम्स को ढूंढते हैं, खुद ही उसका सॉल्यूशन, उसके रिगार्डिंग टूल्स ढूंढते हैं और उसको जो है सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। नेक्स्ट आ जाता है critical thinking. critical thinking मतलब कि आप प्रॉब्लम्स को, जो क्रिटिकल प्रॉब्लम्स है उनके रिगार्डिंग आप सॉल्यूशंस ढूंढ रहे हैं और उनको सॉल्यूशंस प्रोवाइड कर रहे हैं, तो वो critical thinking आ जाता है। जैसे कि क्रिटिकल प्रॉब्लम्स में जब आप जाते हैं और उसके रिगार्डिंग सॉल्यूशंस जो है आप ढूंढना शुरू करते हैं, एक अनबाइज्ड सॉल्यूशन यहाँ पर आप ढूंढते हैं एक प्रॉपर जजमेंटल के साथ, तो वो आ जाता है आपका critical thinking. इसका एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे कि फॉर एग्जांपल एक नर्स है, वो नर्स अगर इमरजेंसी वार्ड में ड्यूटी कर रही है और उसके पास एक क्रिटिकल सिचुएशन में पेशेंट आता है, तो जब वो उसका ट्रीटमेंट डिसाइड करेगी तो वो वहाँ पर critical thinking कर रही है। तो ये हो जाते हैं आपके types of thinking. Other types of thinking में जो आपको थिंकिंग देखने को मिलती है इसमें दो आ जाते हैं, एक कंट्रोल थिंकिंग और एक फ्री थिंकिंग। कंट्रोल थिंकिंग में क्या होता है, आप फिनोमिनास को कंट्रोल कर सकते हैं, जो भी चीज़ें आप सोच रहे हैं, जो आइडियाज़ आप सोच रहे हैं, जो कंसेप्ट्स आप सोच रहे हैं, वो आपके अंडर कंट्रोल्ड होते हैं और कोई एक पर्टिकुलर आपका गोल होता है उससे ओरिएंटेड होते हैं, उससे उसके बेसिस पर होते हैं, वो होता है आपका कंट्रोल थिंकिंग। लेकिन फ्री थिंकिंग में ऐसा नहीं होता है। फ्री थिंकिंग जस्ट इसका ऑपोजिट है, जो चीज़ें चाहें आप वो सोच सकते हैं, जो मन करे वो आप सोच सकते हैं, कोई भी उसमें बाउंडेशन नहीं होता है, कोई रूल्स रेगुलेशंस नहीं होते हैं, वो होता है फ्री थिंकिंग। और मे बी वो चीज़ें पॉसिबल हैं एनवायरनमेंट में, नहीं है, वो भी कोई श्योर नहीं होता है। तो ये होता है फ्री थिंकिंग। इसमें तीन टाइप्स आ जाते हैं, एक आ जाता है आपका ड्रीमिंग, एक डे ड्रीमिंग, इमेजिनेशन। तो यहाँ पर ड्रीमिंग क्या होता है, ड्रीमिंग मतलब जब आप सो रहे होते हैं, आप लाइट नैप्स ले रहे होते हैं, तो आपको वहाँ पर जो चीज़ें आप आपकी ड्रीम में आती हैं, आप जो चीज़ें सपने में देख रहे होते हैं वो सब ड्रीमिंग होती है। मे बी वो पॉसिबल हो, मे बी वो पॉसिबल ना भी हो। उसके बाद डे ड्रीमिंग होता है, ये एक तरीके का आइडियल इमेजिनेशन होता है, मतलब कि आ, ऐसा इमेजिनेशन जो कि पॉसिबल ही नहीं है, जो चीज़ें नहीं पॉसिबल हैं, आप बस अपने एंजॉयमेंट के लिए, अपने आप को हैप्पीनेस क्रिएट करने के लिए आप वो चीज़ें सोच रहे हैं, वो डे ड्रीमिंग होता है। और इमेजिनेशन मतलब कि आप कुछ इमेजेस को, आप कुछ जो भी कंसेप्ट्स हैं उनको गैदर करके जब चीज़ों को सोचने लग जाते हैं वो इमेजिनेशन होता है। मे बी ये पॉसिबल भी हो सकता है और नहीं भी पॉसिबल हो सकता है, इसको इमेजिनेशन बोला जाता है। तो ये कंप्लीटली हो जाते हैं types of thinking. Types of thinking के बाद बात कर लेते हैं यहाँ पर errors of thinking. Errors of thinking में क्या होता है कि जब भी हम थिंकिंग करते हैं, जरूरी नहीं कि हम हमेशा सही सोच रहे हो, सोचने में कुछ एरर्स हो जाते हैं तो उनको एरर्स ऑफ थिंकिंग बोला जाता है। एरर्स ऑफ थिंकिंग के अंदर जो पहला एरर आ जाता है वो पार्शियलिज्म कहा जाता है। पार्शियलिज्म मतलब कि आपको नाम से ही समझ में आ रहा होगा, ये वर्ड जो है पार्शियलिटी से निकल के आया है। तो यहाँ पर क्या होता है कि आप हमेशा क्या करते हैं कि दो लोग जो हैं उनकी बात अगर आप सुन रहे हैं तो आप क्या करते हैं, एक ही व्यक्ति की बात सुनते हैं और जजमेंट प्रोवाइड कर देते हैं या थिंकिंग करना शुरू कर देते हैं, तो उसको जो है पार्शियलिज्म बोला गया है। आप एक ही की बात सुन करके आप वहां पर जजमेंट ले लेते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है एडवर्सरी थिंकिंग। एडवर्सरी थिंकिंग में क्या होता है, व्यक्ति ऐसा सोचता है कि तुम गलत हो और मैं सही हूं, अगर तुम गलत हो तो मैं सही होऊंगा ही। इस तरीके की जो थिंकिंग होती है वो आ जाती है एडवर्सरी थिंकिंग में। इसमें व्यक्ति को हमेशा ये लगता है कि सामने, वो हमेशा ये चाहता है कि वो सामने वाले को गलत प्रूव कर दे, जिससे कि ऑटोमेटिकली वो सही प्रूव हो जाएगा। ऐसी थिंकिंग ज़्यादातर आप देखते हैं पॉलिटिशियंस की आपको देखने को मिलती है। तो उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है time scale error. Time scale error क्या होता है, इसमें व्यक्ति जो है वो एक लिमिटेड टाइम के लिए चीज़ों को देखता है, चीज़ों को सुनता है और उसके बाद उस पर जजमेंट प्रोवाइड कर देता है। आ, मतलब पूरी तरीके से चीज़ों को सुनता और देखता नहीं है, इसको बोला जाता है टाइम स्केल एरर। अगला जो आता है इनिशियल जजमेंट। इनिशियल जजमेंट कहते हैं इसको। आ, इसमें क्या होता है, ये इसमें प्रीजुडाइज होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। प्रीजुडाइज मतलब कि आप जो है जल्दी जजमेंट ले लेते हैं। टाइम स्केल एरर जैसा ही है ये बिल्कुल ही। इसमें व्यक्ति क्या करता है, थोड़े टाइम के लिए ही चीज़ों को सुनता है, थोड़े टाइम के लिए ही चीज़ों को स्टार्ट की ही चीज़ें जैसे सुन लेता है, स्टार्ट की चीज़ें देख लेता है और उसी बेसिस पे जजमेंट यहाँ पर ले लेता है। वो पूरी तरीके से चीज़ों को यहाँ पर देखता और सुनता नहीं है। उसके बाद जो लास्ट आ जाता है एरोगेंस एंड कंसीट, ये लास्ट है। इसमें आपको क्या बताया गया है कि आ, इसको विलेज वीनस इफेक्ट भी बोला जाता है। लेकिन एरोगेंस एंड कंसीट में क्या होता है, व्यक्ति को ऐसा लगता है जो सॉल्यूशन उसने ढूंढ लिया, जो सॉल्यूशन उसने प्रोवाइड कर लिया वो बेस्ट सॉल्यूशन है, इससे बढ़िया सॉल्यूशन अब प्रॉब्लम का हो ही नहीं सकता। ये चीज़ क्रिएटिविटी को बाउंड कर देती है। क्रिएटिविटी को बाउंड क्यों कर देती है, क्योंकि उसको लगता है इससे बेटर अब कुछ हो ही नहीं सकता, तो सोचने का आगे कोई मतलब नहीं है। इसको विलेज वीनस इफेक्ट क्यों बोलते हैं, एक फनी सी चीज़ इसमें बताई गई है जिसमें बताया जाता है जैसे एक गांव है उसमें बहुत सुंदर लड़की है, तो गांव वालों को ये लगता है कि इससे सुंदर लड़की पूरे संसार में अब नहीं, पूरे वर्ल्ड में इससे सुंदर लड़की नहीं है। तो ये चीज़ें क्या करती हैं, ये चीज़ें आपकी थिंकिंग को बाउंड कर देती हैं, आप उसके आगे कभी भी नहीं सोच पाते हैं और आप क्रिएटिव नहीं रहते हैं। तो ऐसी थिंकिंग जो है उसको एरोगेंस एंड कंसीट बोला गया है। तो ये यहाँ पर टोटली टाइप जो एरर्स ऑफ थिंकिंग है वो कंप्लीट हो जाते हैं और वीडियो यहाँ पर एंड कर देते हैं। अगर आपको वीडियो में कोई भी डाउट होता है, कोई भी टॉपिक जो है जो आपको समझ में नहीं आया, तो आप जाकर के कमेंट बॉक्स में उसको पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें। Thanks for watching the video.